आज आप लोग के लिए उना फिर से एक नया सेशन नया वीडियो के शाथ प्रस्तूत हैं आईए मिलिए एक सांदार सेशन से हर वीडियो के भाती यहाँ भी एक वीडियो शांदार सेशन के शाथ जिसमें कि आप लोग को पता है यहाँ तिर्गोर मीती का शवाल है प्रशना वाली आठ पॉइंट दो का है कच्छा दस वी का है NCRT बुक है और पड़स्न संख्या जो है वहाँ दो के टोटल उसमें चार सवाल है दो के कितने सवाल है चार सवाल है वह चारों सवाल को इस वीडियो में आज हम किलियर करने वाले हैं चलिए बिना देर किये हुए अपने काम पर चलते हैं शेशन को सांदार बनाते हैं तो इंटो 10-30 दिग्री बटा में 1 पालस में 10 असकॉर्ई है 30 तो हम लोग जानेंगे सबसे परहिंए कि 10-30 दिघ्री कामान क्या होता है यहां दो है तो दो लिक्से देगे गुना 10-30 दिग्री कामान 1 बटा में रूट तीन बाटा वान पॉलास तें तीज़ डिज़्ी गमान से हैं उसी परकार वान भाई रोट फिरी लेकिन इस पर डो पावड है एसकुर है तो हम लोग क्या डालेंगे बच्चों एसक्वार डालेंगे 2 multiple है 1, 2 अबाय में रोड, एसके आपाय में हम लोग चलेंगे 1 पालाज, 1 का e-squire, 1 बाटा, रूट 3 का e-squire कितना होता है, रूट 3 का e-squire तो आप लोग को पता चल चुका है, यहां रूट 3 का एस्पायर करेंगे रूट 3 कुना रूट 3 रूट 9 होगा रूट 9 का बर्ग मुल 3 होगा ना चलिए नीचा में 3 लिख दिये इसके बाय में नहीं कुछ तो यह हम लोग अपने मन से डाल सकते हैं हम लोग जो हम क्या करेंगे उपर में 2 वाय में रूट 3 पार ए इक और 3 का एल्शियम बच्च्चो तीन होगा तीन हम नवोग डाल दिये उसके बार एक से भाग लगाएंगे यह सब मावगाएंगे तीन बाद में लगेगा तीन गुना एक कड़ेंगे तीन गया होगा पल निपना हो जाएगा जाएगा तीम ऊपर चला जाएगा जैगा धूनी चार कट गया इस तीन को जो है हम लोग क्या कर सकते हैं इस तीन को तीन अबाय में रूट तीन जो बचा हुआ है इस तीन को हम लोग रूट तीन गुना रूट तीन लिख सकते हैं अब आटा में रूट तीन अब क्या करेंगे रूट तीन रूट तीन काट दिये अब बचा कितना रूट त और रूट 3 जो है किसका मान होता है बच्चों तो रूट 3, 10, 60 डिगरी का होता है आप लोग देख लिजिए या 10, 60 डिगरी जो है C नमबर का उपशन में है तो दो का एक नमबर का सवाल 10, 60 डिगरी अपशन नमबर C पुरान दा अनुसा है अब हम लोग चलेंगे दुसरे नंबर सवाल पर दूसरा सवाल जो है आप लोगों के सामने प्रस्थूत है इसको हम किलिड कर देते हैं पर दीकल इसमें सवाल नमबर दुसरा पर चलेंगे वान है तो वान 1045 दिग्री का मान 1 होता है अगर 1 का स्क्वाइर करेंगे 1 ही होगा 1 पालास 10 स्क्वाइर 45 दिग्री तो 1045 दिग्री का मान तो वही एक लिखेंगे एक का स्क्वाइर अब क्या लिखेंगे 1 माइनस 1 एक का स्क्वाइर एक बाटा एक पालास एक का स्क्वाइर एक एक में एक घटेगा क्या हो जाएगा जीरो बाटा में एक में एक जुट जाएगा दो अगर जीरो में दो से भाग देंगे तो इसका अंसर क्या होगा? 0 होगा बच्चों Option number 10 का क्या होगा? D आप लोग उसमें चेक कर सकते हैं 2 का 2 नंबर का अंसर 0 होगा Option number D होगा Correct answer हम लोग अब चलेंगे तिसरे नंबर सवाल पर सवाल नंबर तिसरा सवाल कहता है साइन टू ए बराबर टू साइन ए तब शत्य होता है तब शत्य होता है जबकी ए बराबर है ए बराबर क्या है? कुछ चीज को बताना है इसमें उप्सन हम आप लोग को दे देते हैं जिरो डिगरे दें का अप्सन ट्यश डिगरे फिक नमबर में option पैर था बज़े डेंहिए नमबर में अप्सन साथ डिगरे अब इस सवाल प्वे हैं बच्चों हम लोग अप्सन के साथ बनाेंगे काईसे बनाएंगे? ऑप्शन के साथ अगर पहला उप्सन हम लोग जो है जीरो ले करके चलेंगे अगर यह कमाण अगर जीरो लेकरके चलेंगे इधर वाला भेल्यू और इधर वाला भेल्यू Lhs कमाण और RHS कमन कोई ठीटा कमन लेने पर अगर बराबर हो जाता है वही उसका correct answer होगा अगर हम लोग अदी A बराबर 0 degree लेने पर अगर 0 degree लेते हैं तो सवाल दिया हुआ है sin 2 A बराबर तो sin A तो sin 2 Guna A एक के जगे क्या ले रहे हैं 0 बराबर 2 Guna sine A के जगे क्या देंगे 0 उसके बाद यह आप लोग देख सकते हैं sin 2 Guna एगर 0 कर हैं तो इसका मानी क्या होगा 0 होगा उसके बाद 2 Guna sin 0 degree का मानी क्या होता है 0 होता है उसके बाद 0 बड़ाबर तो गुना 0, 0 LHS बड़ाबर RHS इसका मतलब जो है LHS बड़ाबर RHS हो गया तो इसका मतलब जो है हम लोग का अंसर जो है बच्चों A नमबर का ही सही होगा और ठीटा A बड़ाबर इसका अंसर 0 डिग्री ही शत्य होगा ठीख है? 2, 10, 30 डिग्री बड़ा 1-10 square 30 डिग्री और यह सवाल है तो गुना 10, 30 डिग्री का मान कितना होता? 1, 2, root 3 बड़ा 1-10, 30 डिग्री का मान 1, 2, root 3 इसका पावर दो उसके बाद जो है दो गुना 1, 2, 2, root 3 बड़ा 1-1, root 3, root 3, root 3 इसके बड़ा मन नहीं कुछ तो एक इसको हम लोग क्या कर सकते हैं? भीन का घटा करेंगे नीचे बड़ा भाग में करेंगे ना? दो बड़ा में, root 3, भागा एक और 3 का एलसियां, 3, 3 में एक से भाग देंगे, 3 बार में 3 गुना 1, 3 मानस, मानस, 3 में 3 से भाग देंगे, एक बार में, 1 गुना 1, 1 अब इसको हम लोग क्या करेंगे? यहां दो बड़ा, root 3 है दो बड़ा, root 3, भागा दो में से तीन घट, ना, तीन में से ये घट जाएगा दो बड़ा में 3 आएगा भाग का उल्टा गुना हो जाएगा दो बड़ा, root 3, गुना 3 उपर, दो लिया ये दो, ये दो मड़ गया, उपर में बचा, 3 बड़ा में root 3 इस तीन को हम लोग root 3 आगुना root 3 लिख सकते हैं बड़ा में root 3, root 3, root 3 कैंसील, यहां आया root 3 root 3 हम लोग किसका मान होगा? root 3 जो है root 10, 60 degree का मान होगा option number C, correct option बच्चो अगर यह season आप लोग को अच्छा लगा हो तो हमारे channel को like, share and subscribe कर bell icon जरूर दबाईएगा जिससे कि अगर हम जैशे ही video upload करें तो आप लोग तक तुरंत ही notification चला जाए है और आप लोग को एक से एक video मिलता रहेगा, regular मिलेगा हमारे शाथ आप बने रहेंगे, thanks for watching ठाप लोग लोग कर लग्छाएग ऑप लोगाप